सतना शिरी वाहे गुरू सहेब जीयो परम सन्मानियो गुरूरू गुरू खालसा सा संगर जी वाहे गुरू जी का खालसा वाहे गुरू जी की फते पाई रूप चंद अते पाई पीवा दोमे सरांद वेच रेंदे सन किर्थ करदे सन, सिखानू मिलदे सन, ते वंड के पोजन छकदे सन पहला देन वेच पोजन त्यार करदे सन, ते सिखानू बड़े प्यार नाल छकौँदे सन ओना दे पास एक मुगल आया, उसने अश्रफियां दी वांसनी, रूप चंद, अते पाई पीवे पास संबाड़ ली रख दती, के ओ फेर आके ला जाएगा अश्रफियां नो ओना पास तरके दिल्ली नो चला गया, एना दोहा ने वही उते नाल खया, उह पोल गए ते देले विच भी याद ना रहा ओथे ही तरियां रहियां, जित्थे एक वार मुगल तर गया सी पाँज महिन्या बाद मुगल वापस आया, अथे दोहा नो अपना चेरा वखाया तानमंगण वास्ते उसने केहा, मैं तो अडे पास एक अश्रफियां दी वांसनी राख के गया सी पाई रूप चंद अथे पाई पीवा, वही खोल के अपना लिखया विखन लगे उस मुगल दा ना वही दे वेच किते वी ना विखया, तुँ अश्रफियां दी वांसनी साडे पास नी रखी वही वेच किते वी तेरा ना नी लिखया बहुत देर तक चगड़ दे रहे, अखीर नियाव आस्ते नवाब दे पास गए ओथे तेल दा कड़ा हाथ रहा होया सी, ओस वेच हाथ पॉंड ली, उसनू बहुत गर्म किता होया सी पहला सिखाने गुरुजी दी सुखना, पांज मुरा दा परशाद क्रोना सुख्या मुगल ने पीरा नू शीरनी देनी मनी, मैं शीरनी वण्डागा, उसने कहा दोवा दे हाथ कड़ाहे विच पाए गए, सिख दा हाथ बच गया, पर मुगल दा साड़ गया चूठा समझ के मुगल नू बहार कड़ देता, पाई रूप चंद अथे पाई पीवा अपने कार्णू चले गए कार्जा के पीवे ने अपने प्रारूप चंद नू केहा, मुगल क्यों तानमंगना चौदा सी फिर दोवा ने सारी दुकान विच हर स्थान ते पाल कीती जिस वर्तन विच ओ अश्रफियां दी वांसनी रखी गई सी, सारियां मोरां वोस वांसनी विच इकठियां पईया सन बहुत दुखी हो के दो में चाटो थे गए, जिते मुगल बहुत चिंतित अते महा दुखी होया बैठा सी ओना ने केहा, असी पोल गए सी, बहुत चंगी तरह खोज कीती है, बाद विच परिहोई वांसनी मिल गई है ये अपनियां मोरां लवो, ते दुख दूर करो, सानू माफ करो, साथों पोल हो गई है, तुसी सुखी रहो मुगल ने परसान होके केहा, तुसी ओस समें किस दी मानता मनी सी पाई पीवे ने केहा, असी सचे सद्गुरु जी दे ना आते, पांज मोरां सुखियां सन मुगल ने गुरु जीनू पूरण गुरु जाने आते केहा, मैंनो भी गोरस्थान ते लै चलो दो में परा मुगल नू लैके, छेती ही गुरु जी दे पास आ गए, मत्था टेक के बैठके बुच्छन लगे साड़े दिल नू पता लगे के एह उल्टी क्यों होई है, सच्चा चूठा हो गया है, ते चूठा सच्चा हो गया एह सुनके सद्गुरु जी ने बचन कीता, एना नू सोजी नहीं सी के ताने एना दे पास है, दूसरे सिख सड़ी शर्णी पैगे सन, असी अपने सिख जान के बचा लया है, तो अड़े बहुते पीरा ने रख्या नहीं कीती एह सुनके मुगल चर्णी पैगया, अते सिख बणके गुर्मत पाई, सारे जिथे कितेवी सन, तानतान केंदे सन, अते साथकुरु जी दा, स्रेश्ट जस उचार्न करदे सन एसे तरह एक परतापु नमी सिख चल के आया, अते आके साथ गुरु जी देगे, उसने सेरनी वाया, हथ जोड के इस तरह बेंती किती, साड़ा कार विहार, शस्त्रा नाल है, जिस तरह भी कल्यान पराफ्थ होवे, आप जी महान उकदेश करो गुरु जी ने फिर उसनु केहा, जाद काल होदा है, ता फिर उसनु कोई भी बचानी सगदा, जे कार इस ता काल नहीं आया है, ता काल ही सदा रखा रेंदा है, इस करके युदा आपना तरमतर्ण करे, अते युद विच्वी, कुरोधी होके, आपने आपनु नात्याके ता उते तरम दिखातर जंक करे, बहुत आके थोड़े इह मन विच ना ले आवे, अपनी समरत्था अनुसार दान करदा रहे, खान पीन दे पदारत, वस्तर, तान देवे, शस्त्रा दे दान विच भी बरकत हुन दी है, इह निस्फल नहीं होंता है, जगदे स्रेश्ट जस अम्रत समान हन, अते निंदया जहर समान है, जड़ी नुकसान ही करती है, एह सुन के परतापू बहुत परसान होया, अते गुरु जीदा परताव वेह के नमस्कार कीती, एसे तरह पाई नंदा विठ़ड, अते स्वामी दास, थनेस्तर सहर विच रिंदे सन, आपस विच मि केंदे सन, इको वार कर दे सन, एक मुल वाले वना दा ना ही पै गया, ओह चलके साथ गुरु जी दी शर्नवे चा गए, बंदना करके गुरु जी दे पास बैठ गए, एक मुल वाले दा जिकर होया, शिर्गुर अरजन देव जी ने कहा, एक मुल रखन नाल ही तो अड़ा क पाप नहीं है, अते सच समान, कोई पूजदा नहीं है, सिखा दी नित सेवा करो, अते गुर्मत नू सदा हिर्दे वेच दार्न करो, सर्दिया वीच कपड़े देओ, अते चंगे कमा वेच भुद्धी अते इंद्रियान नू लाया करो, गुरु जी दे बचन मान के कार्ण आगे, अते सिखा दी सेवा वेच, मानन नू लाया, पुत्तर, इस्त्री, सारा नू प्रेम करदेशान, अते जे सेख मिलन, ता ओनान नू बड़े प्रेम अते मिठे सुआ नाल मिलदेशान, गुर्बाणी नाल प्यार करदेशान, अते रा चल्दयां भी पढ़दे सुनद सिखा दे चर्णतों दे सान, अते पोजन वस्त्रादा बहुत दान करते सान, इस तरह करदेशान ही उदार हो गया, अते गुर्दरवार वेच, परमपद पाया, फिर पाई गोपा, पाई मैता, पाई नथा, अते पाउ मोकल, सारे एक थाए कठे होए, फिर टिली मंडल नू नाड लेके गुरुजदे पास आए, बंदरा करके शुब दर्शन किते, अते हथ जोड के बेंती किती, आप जीने कई परकार्दी बानी दी रचना किती है, पड़ सुन के मन नू सुख मिलता है, प्रेमवदों दी है, अते दुखा नू दूर करती है, विश्या तो शांती उपजाउंदी है, अते सात नामदा सिमरन करन लई, मन पौधा है, कईया होरना नेवी बानी लिखी है, ओ बहुत परकार नाड, चतुराई नाल मिली हुंदी है, ओना नू सुन के मन पिगलता नहीं है, अते नाड प्रेम नहीं उपजदा है, शीर गुरुज ने मुक्तों गुर्बानी विच निपोन शक्ती है, जेडे प्राणी कल्यान चोंदे हैं, ओ जे पन्न अते शुब कना नाल सुन्न, ओना नू विशाल फल प्राप्तुन्दा है, जेडे मनुक बहुत अबयास कर दे हैं, वाहिगुरु आसरे ओना दी मुक्ती हो जन्दी है, जेडे पैड लोग वेच किसे तरह भी दुखी नहीं होंदे, ओना सिखाने सुनके सुख पाया, अते गुर्बानी नाल प्रेमवदाया, दो सिख पाई मैता सक्तू, अते पाई निहालू, जेडे बहुत बुद्धी मान सान, आगरे वेच रेंजे सान, ओ शिरी गुरु अर्जन देवज शुभगति प्राप्त नहीं होंदी, नित करम विच ओहो देवते अते पित्राणू त्रिप्त कर्न आसते हाथ जा अर्गे नाल, गायत्री मंत्र पढ़ के, जाल देनंदे करमनू लेंदे हन, अते संदया पूजा अते शिनान कर्नू केंदे हन, जिस नाळ दे पवित्तर हो पित्रा दे पाखविच, पित्रा नमित, ब्रामना नू अन आद खवाओ, पेंड पतल अते दस गातर दी रसम करो, पाव, मिर्तक दे मर्ण पिछों, दस दिन तक इह रसम करदे रोहो। जिड़े ग्यानी हन, ओ कुझ होर ही केंदे हन, ओ कर्मा सहित, सरीर नू मिथ्या या चूठ मांदे हन, ग्यान बगएर कोई गती नहीं पासकदा, वेदा दा नेम नाग उचारन करो, असी हित्तार के की ग्रहन करिए। एस सुनके गुरू जी ने अपने पवित्र मुखार बिन्तों के हा, जिमें जहाज विच दोपाशिया वपार दे सारे कम करवादन दा है, इस तरह ही सत नाम महान सुंदर है, एस सुखादा कार दोवान नू गती दिन दा है, ग्यानी दी एस सदा सहता करदा है, अते ग्यान नू द्रिड़ बना के रखदा है, मैं ब्राम हा, सदा एही बिर्ती रिंदी है, विस्रन नहीं दिन्दा, ते सदा पकेत और ते टकाई रखदा है, करम कंडी नू निशकाम करके, अंते करन नू बहुत कोमल बना दिन्दा है, फिर ग्यान दी प्राप्ति करदा है, करो, ओनाने ए सुन के वाहे गुरु नामनू सुमालया, अते अंत, परमपद, सोखे टांग नाल ही लेलया, एसे तरह एक पाई गडियल, अते पाई मत्रा दास, गुरु जदे पास आय, ते दर्शन कीते, ओ पार्टाउन दी केर्थ करदेशान, अते गुर सिखे नू तार् करदेशान, अपनी सम्रथा नुसार, पोजन अते वस्तर देशान, अपने परवार नू ए केहा होया सी, साड़े पिछों जे कोई सेखावे, ता जे में आसी सेवा करदेशान, ओस तरहां तुसी भी सेवा करनी है, पोजन वस्तर वेख के देणा, ता दे जेडे सेख करदेशान देशान, ओना नू तो अडे वरगा समझ देशान, एह बचन सुनके बहुत प्रसान होये, अते जनम मरन छड के निहाल हो गए, तोन्त सारियां शक्तियां समेत हो गए, अते अंत परम पदवी प्राप्त कीती, पाई गंगा सैगल, महान जोदा सी, ओ ओ उत्थे जित्ते शिर्गुर अरजन देव जी, बिराजमान सन, जाद बंदना करके पास बैठ गया, ताँ गुरु जी ने अपने मुखार बिंतों बचन किते, तुसी मुसलमान दे नोकर हो, एक कोई चंगी गाल नहीं है, जे तुसी कहो, रोजगार नहीं है, ताँ शिरी हर्गोव जी दे पास रहो, सारे प्रवार्दा गुजारा होवेगा, अते चंगी तरह संबाल के सतनामदा सिम्रन भी करोगे, इस दुनिया दे सारे कारे पूरे होणगे, अते अगली दुनिया विच उजल मुख लेके जाओंगे, एस उनके गंगा सैगल बहुत परसन होया, सोचन ल लोकां विच ही, गुरु जी ने अपना बना लया है, इस तो चंगी गल होर केड़ी है, ओ गुरु जी दे पास ही रह पया, ते बहुत वड़ा सूर मा प्रसेद होया, जाद शिरी हार गोबिन जी, युद कर दे सन, ता उसने वड़े वड़े बलवान तुरकानों मारया, बहुत प्रसान हों दे सन, होया पुल्ला चुकादी खियमा बक्षनी जी, दासन वागया देओ, वाहिगुरु जी का खाल सा, वाहिगुरु जी की फते।